I think we are live now. So welcome to my channel Educationphile और आज हम डिस्कस करेंगे complete EVS 4th class की। तो जल्दी से जुड़ जाओ आप लोग। अगर आप लाइव नहीं देख पाओ पूरा वीडियो तो आप फोर्थ क्लास की ईवीएस में जाके वीडियो देख लेना, ठीक है। कल हमने डिस्कस करी थी थर्ड क्लास की ईवीएस, तो आप प्लेलिस्ट में जाके थर्ड क्लास की ईवीएस में वो वीडियो देख सकते हो। तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं, चलो। अगर स्ट्रीम में कोई दिक्कत आ जाए तो मुझे बता देना। तो वीडियो थोड़ा बड़ा हो सकता है, अगर आप कंप्लीट ना देख पाओ तो आप प्लेलिस्ट देख लेना फिर बाद में, ओके। तो इस वीडियो में स्टार्ट करते हैं, चलो। तो इस वीडियो में हम complete EVS करेंगे फोर्थ क्लास की, ठीक है। तो चलो, पहला चैप्टर है गोइंग टू स्कूल। इसमें डिफरेंट डिफरेंट वेज बताए गए हैं। तो बैम्बू ब्रिज के बारे में बताया गया है, जो कि बना होता है बांस से, बैम्बू से और रस्सियों से, ठीक है। तो ये बेसिकली कहाँ पे होते हैं? ये होते हैं आसाम में। इसमें हम बिल्कुल इम्पॉर्टेंट टर्म्स एंड टॉपिक ही पढ़ेंगे, ठीक है। चलो, ट्रॉली ब्रिज में क्या होता है? ट्रॉली ब्रिज में रस्सी के सहारे एक इस तरह की ट्रॉली जुड़ी होती है और इस तरह के ब्रिज यूज होते हैं लद्दाख में नदी पार करने के लिए, बड़े नाले पार करने के लिए, ठीक है। सीमेंट ब्रिज सिंपल है, सीमेंट के बने होते हैं, ब्रिक्स के बने होते हैं, आयरन के बने होते हैं और इनमें होती हैं सीढ़ियाँ। और ये क्या है? मॉडर्न ब्रिज है, ओके। चलो, देन एक टर्म आती है वल्लम। तो वल्लम एक तरह की वुडन बोट होती है, इस तरह की आप देख सकते हो इन फिगर्स में, और ये यूज होती है केरला में, ठीक है। और इस बोट को कहते हैं केरला स्नेक बोट्स भी एंड चुंदन वल्लम भी। तो ये टर्म्स प्लीज याद रखना वल्लम से रिलेटेड।
चलो देन है camel cart and horse cart. तो कैमल कार्ट क्या है? कैमल कार्ट में जो भी गाड़ी होती है उसको कैमल खींचता है। हॉर्स कार्ट में या हॉर्स कैरिएज में या जिसको टांगा कहते हैं उसमें हॉर्स खींचता है, ठीक है। और ये बेसिकली कहाँ पे यूज होता है कैमल कार्ट? तो कैमल कार्ट बेसिकली यूज होता है रेगिस्तान में या राजस्थान में, ओके, डेजर्ट एरिया में यूज होता है, क्योंकि कैमल को कहा जाता है रेगिस्तान का जहाज। चलो बुलक कार्ट्स मोस्टली गांव में यूज होते हैं, अभी भी बहुत जगह यूज होते हैं। और इसमें क्या है, जो बुल्स हैं वो कार्ट को खींचते हैं। चलो बाईसाइकिल राइड सभी को पता है, हम सभी बाईसाइकिल से ही जाते थे। एक टर्म आती है जुगाड़। तो जुगाड़ क्या है, एक नॉन क्लासिकल व्हीकल है इस तरह का कि कोई भी गाड़ी ले ली और उसमें मोटरसाइकिल या स्कूटर अटैच कर दिया, मतलब जुगाड़ बना दिया। और ये कहाँ पे, इसमें बुक में दे रखा है गुजरात में, लेकिन ये आजकल हर जगह दिख जाता है ये जुगाड़। इसकी आवाज़ कैसी होती है, फुट फुट फुट, ठीक है। तो ये याद रखना जुगाड़ व्हीकल अगर आए तो। तो जंगल में भी ब्रिजेस होते हैं, है ना, बहुत से बच्चे होते हैं गांव में भी जो नदियां पार करके जाते हैं, जंगल पार करके जाते हैं पढ़ने। कुछ बच्चे जाते हैं जैसे नॉर्दर्न हिल्स में क्या है, बर्फीले इलाकों से होके वो बच्चे जाते हैं स्कूल में पढ़ने। रॉकी पाथ कहाँ पे होंगे, ये कहाँ है, उत्तराखंड में होंगे। और लेह लद्दाख में भी क्या है, इसी तरह के रास्ते हैं। चलो इससे रिलेटेड एक टर्म है इस चैप्टर में। तो आर टी 2009 में क्या है, कॉर्पोरल पनिशमेंट आइदर फिजिकल और मेंटल हैरासमेंट नहीं दे सकते। ये सेक्शन 71 पैरा 1 के अंदर प्रोहिबिटेड है, ठीक है। आप किसी भी बच्चे को किसी भी तरह की फिजिकल पनिशमेंट या मेंटल हैरासमेंट नहीं कर सकते हो। और ये एक पनिशेबल ऑफेंस है सेक्शन 71 पैरा 2 के अंदर, ठीक है। अगर किसी ने किसी बच्चों को मार दिया और उसने कंप्लेन कर दी तो आपको पनिश किया जा सकता है, टीचर को पनिश किया जा सकता है। चलो देन है chapter 2 ear to ear. तो ईयर सभी को पता है, सुनने में हेल्प करते हैं, है ना। स्ट्रीम में कोई दिक्कत आ जाए ना तो प्लीज़ कमेंट कर देना यार, मैं चेक कर लूँगा। तो ईयर सभी एनिमल्स में होते हैं, कुछ में दिखाई देते हैं, कुछ में दिखाई नहीं देते हैं। तो जैसे ही ये बर्ड्स होती हैं इनमें एक्सटर्नल ईयर्स नहीं होते। छोटे पे ये तो ये दिख सकते हैं टाइनी होल्स, लेकिन जब बड़े होते हैं तो ये पंख के ज़रिए या फेदर्स के ज़रिए ढक जाते हैं, ठीक है। लेकिन ईयर्स होते हैं ज़रूर।
फ्रॉग एंड लिजर्ड्स, मेंढक और छिपकली में क्या है, एक्सटर्नल ईयर्स नहीं होते, उसकी जगह पे एक मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती है जिसको कहते हैं टिम्पैनिक मेम्ब्रेन। तो ये याद रखना आप लोग कि अगर पूछे कि छिपकली और फ्रॉग्स में, मेंढक में क्या होता है एक्सटर्नल ईयर के अलावा या एक्सटर्नल ईयर की जगह, तो ये होती है टिम्पैनिक मेम्ब्रेन। क्लियर है? चलो, क्रोकोडाइल्स में भी ईयर होते हैं लेकिन वो दिखाई नहीं देते हैं और इनके ईयर ढके होते हैं एक मेम्ब्रेन से, क्योंकि पानी में जाएंगे तो पानी चला जाएगा इनके अंदर, तो ये ईयर को ढक लेते हैं, अपने कानों को ढक लेते हैं। चलो देन आता है होज स्किन, किसकी स्किन है? तो डिफरेंट जो पैटर्न्स होते हैं वो किसके कारण होते हैं एनिमल्स पे, वो होते हैं इनके बालों के कारण। अगर आप बाल काट दोगे इनके सभी तो पैटर्न्स नहीं दिखाई देंगे, ठीक है, ये एनिमल्स हो जाएंगे बिल्कुल न्यूड। क्लियर है? तो जो भी पैटर्न होते हैं वो होते हैं बालों के कारण। अगर ये क्वेश्चन आए तो आप टिक कर देना। चलो इसमें एक और इम्पोर्टेंट टर्म है कि जिनके एक्सटर्नल ईयर्स होते हैं वो जन्म देते हैं बच्चों को, ठीक है, और जिनके एक्सटर्नल ईयर्स नहीं दिखाई देते हैं वो देते हैं अंडे। क्लियर है? जिसके एक्सटर्नल ईयर्स होते हैं वो यंग वंस को जन्म देते हैं और जिनके एक्सटर्नल ईयर्स नहीं होते वो देते हैं अंडे। सिंपल। चलो डायनासोर से रिलेटेड आज कौन से एनिमल्स हैं? तो मगरमच्छ बहुत पुराना है, डायनासोर जैसा दिखता है, मतलब उसकी स्किन और टेक्सचर वैसा है। राइनो जो गैंडा हुआ है वो भी वर्चुअली कैसा दिखता है, डायनासोर्स जैसे ही दिखते हैं। हालांकि ये जानवर रियल में भी बहुत सालों से रह रहे हैं, बहुत सालों से। चलो देन है ए डे विद नंदू। तो ये स्टोरी है एक छोटे एलिफेंट की। एलिफेंट के बारे में कुछ फैक्ट्स हैं, उनको याद रखना। तो एलिफेंट जो एडल्ट एलिफेंट होता है वो 100 किलो तक पत्तियां और टहनियाँ खा सकता है, ठीक है, 100 किलो तक खा सकता है। और ये 2 से 4 आवर्स ही सोते हैं और इन्हें मड में और वाटर में खेलना पसंद है क्योंकि मड इनकी स्किन को ठंडा रखती है ग-, गर्मियों में, समर में। और इनके बड़े जो ईयर्स हैं वो काम करते हैं फैंस की तरह। नंदू इसमें क्या है, 3 महीने का बच्चा है लेकिन उसका वजन कितना है, 200 किलो है, ठीक है। तो ये फैक्ट्स और फंडे याद रखना आप लोग। एडल्ट एलिफेंट खा सकता है 100 किलो तक, 2 से 4 घंटे सोते हैं। नंदू 3 महीने का इसमें और उसका वजन है 200 किलो। चलो एक और फैक्ट, तो एलिफेंट जो हर्ड होता है उसमें जो मेन मुखिया होता है वो होती है ओल्डेस्ट फीमेल, ठीक है। ओल्डेस्ट फीमेल हर्ड की मुखिया होती है और इनके हर्ड में होते हैं 10 से 12 एलिफेंट और छोटे बच्चे, मतलब छोटे बच्चे इंक्लूड करके 10 से 12 एलिफेंट होते हैं।
और जब मेल एलिफेंट 14 से 15 साल के होते हैं तब इनको हर्ड छोड़ना पड़ता है, ठीक है, क्लियर है। चलो द स्टोरी ऑफ अमृता। तो इस स्टोरी में क्या है, ये रियल स्टोरी है, 300 साल पहले की स्टोरी है। एक विलेज का नाम है इसमें खेजड़ली विलेज, और यहाँ पे एक लेडी रहती थी अमृता। तो ये जो विलेज है खेजड़ली विलेज, ये है जोधपुर राजस्थान में। इस विलेज का ये नाम क्यों पड़ा, क्योंकि ये यहाँ मिलते हैं खेजड़ी ट्री। अभी हम देखेंगे नेक्स्ट स्लाइड पे खेजड़ी ट्री कैसा दिखता है। तो यहाँ के लोग प्लांट्स और एनिमल्स का बहुत ध्यान रखते हैं और ये कहते हैं कि अगर पेड़ हैं तो हम हैं, जो कि रियल भी है बहुत ज़्यादा ही हद तक। प्लांट और एनिमल्स नहीं होंगे तो हम सर्वाइव नहीं कर सकते। मैं जल्दी जल्दी करवा रहा हूँ क्योंकि बहुत बड़ा वीडियो हो जाएगा। ये है खेजड़ी ट्री, आई थिंक देखा भी होगा आपने, प्रोसोपिस सिनेरेरिया, ठीक है। इसकी फलियाँ ऐसे लगती हैं, इसके फ्लावर्स इस तरह से होता है और इसकी पत्तियाँ आप देख सकते हो ऐसे। तो ये है खेजड़ी ट्री, जिसको हिंदी में कहते हैं समी भी कहते हैं जिसको, ठीक है। तो एक दिन हुआ क्या, अमृता और इसकी बेटी गले लगाने जा रहे थे पेड़ को, जैसे वहाँ पे रिवाज था। तो कुछ लोग कुल्हाड़ी के साथ आए और वो लकड़ी को काट रहे थे। तो अमृता ने पेड़ को गले लगा दिया और पेड़ को नहीं कटने दिया, और इस बीच अमृता और उनकी बेटी की डेथ हो गई, ठीक है। राजा बहुत अचंभे में था कि ये कैसे हो गया। तो उसके बाद राजा ने क्या कहा कि यहाँ इस पर्टिकुलर एरिया में कोई भी एनिमल या कोई भी ट्री को हार्म नहीं करेगा, ठीक है। तो ये स्टोरी किसकी है, ये स्टोरी है बिश्नोईज की। बिश्नोईज जो होते हैं वो प्लांट्स और एनिमल्स की बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करते हैं। एक और टर्म है इससे रिलेटेड, अमृता देवी बिश्नोई जी के नाम पे एक नेशनल अवार्ड दिया जाता है जो कि है वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन अवार्ड। किसको दिया जाता है, जो कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन की फील्ड में बहुत अच्छा काम करता है, ठीक है। तो ये टर्म्स प्लीज़ याद रखना आप। चलो देन है अनीता एंड हनी बीज। तो ये भी रियल स्टोरी है। इसमें याद रखने वाली बात क्या है कि जो बोचाहा विलेज है मुजफ्फरपुर डिस्ट्रिक्ट में है और कहाँ पे, बिहार में। यहाँ बिहार वैसे भी लीची के लिए बहुत फेमस है। तो लीची के ट्रीज पे क्या है, हनी बीज आती हैं, ठीक है, अट्रैक्ट हो जाती हैं। और बीज अंडे कब देती हैं, अक्टूबर से दिसंबर के बीच में, ठीक है। बी फार्मिंग को क्या कहते हैं, एपीकल्चर कहते हैं। अगर ये पूछे कि एपीकल्चर क्या होता है तो वो होता है बी फार्मिंग, या बी फार्मिंग क्या होती है तो वो होती है एपीकल्चर। चलो बी हाइव में क्या होती है, जो छत्ता होता है मधुमक्खी का, उसमें क्या होती है, एक क्वीन होती है जो कि अंडे देती है और कुछ मेल्स होते हैं। बाकी क्या होती है उसमें, वर्कर बीज होती हैं जो काम करती हैं, ठीक है। इनका काम होता है नेक्टर कलेक्ट करना फूलों से और हाइव की रक्षा करना या उसमें काम करना।
चलो, और इस तरह का कल्चर किसमें होता है? एंड्स में या चेटियों में होता है। उसमें भी क्या है, क्वीन आंट होती है, सोल्जर आंट होती है और वर्कर आंट होती है। वर्कर आंट का वही काम है, रक्षा करना एंड खाना प्रोवाइड करना। इसी तरह का कल्चर किसमें होता है? टर्माइट्स में एंड वास्प में भी होता है। जो दतैया होता है ना और दीमक जो होते हैं उसमें भी इसी तरह का मैन पावर का डिवीजन होता है। चलो देन है ओमाना जर्नी। इसमें सिंपल सी चीज़ें पढ़ेंगे। तो इसमें क्या है, गांधीधाम, अहमदाबाद, वलसाड कहाँ पे हैं? ये हैं गुजरात डिस्ट्रिक्ट में। कोझिकोडे है केरला में, ठीक है। रेलवे से जुड़े कुछ प्रोफेशंस हैं, coolie, guard, driver, ticket checker, railway police होती है आरपीएफ, सफाई कर्मचारी होते हैं, टिकट सेलर होते हैं। तो यहाँ पे मैं मैप देख सकते हो आप, गांधीधाम यहाँ पे है, अहमदाबाद, सूरत, ये है वलसाड़, उसके बाद फिर थाने, थाने है महाराष्ट्र में, और कोझिकोडे है केरला में, ठीक है। इस स्टोरी के थ्रू बताने की कोशिश की गई है डिफरेंट डिफरेंट जगह कौन से स्टेट में है। चलो ये भी ओमाना ही के चैप्टर से है। तो ओमाना की नींद खुलती है मडगांव में। मडगांव कहाँ पे? गोवा में है, ठीक है। इन टर्म्स को अच्छे से याद रखना है, बहुत सिंपल है। उडुपी, उडुपी है कर्नाटका में, ओके। कोझिकोडे है केरला में, कोट्टयम है केरला में। इसमें टर्म ये नहीं है, हाँ निशा, ये पीजीटी टीजीटी के लिए नहीं है, पीआरटी के लिए, ठीक है। ईवीएस पर पीआरटी में आती है। चलो इसमें कुछ टर्म है। वली अम्मा, वली अम्मा होती है मदर की एल्डर सिस्टर, मतलब बड़ी मौसी आपकी। अमम्मा होती है नानी, ठीक है। तो केरला में अमम्मा होती है नानी और वली अम्मा कहते हैं माँ की बड़ी बहन को। गोवा से केरला के पूरे रूट में 200 ब्रिजेस हैं और 92 टनल्स हैं, ओके। चलो इस चैप्टर में कुछ लैंग्वेज दी गई हैं। तो मलयालम कहाँ बोली जाती है? केरला में, कोंकणी गोवा में, मराठी महाराष्ट्र में, गुजराती ऑफ कोर्स गुजरात में और कन्नड़ कर्नाटका में। तो प्लीज़ ये चीज़ें याद रखना। चलो ये देख लो, मडगांव गोवा में था, उडुपी मैंगलोर से पीछे कर्नाटका में, कोझिकोडे इस साइड है कहीं केरला में, कोट्टयम भी क्या है केरला में है। चलो चैप्टर एट में कुछ ज़्यादा है नहीं, फेरी के बारे में है। तो फेरी अगर किसी को नहीं पता तो फेरी एक तरह की बोट होती है जो कि पीपल को या लोगों को मतलब एक, एक किनारे से दूसरे किनारे ले जाती है रिवर के।
चलो ये देख लो, गांधीधाम, अहमदाबाद, वडोदरा, सूरत, वलसाड, ये सभी गुजरात में। भिवंडी बॉर्डर पे है, मतलब महाराष्ट्र में है, और उसके बाद फिर गुजरात स्टार्ट हो जाता है। ओके, मडगांव गोवा में है, उडुपी कर्नाटका में, केरला में क्या क्या है? कोझिकोडे, त्रिचूर, अर्नाकुलम टाउन, कोट्टयम, त्रिवेंद्रम, ये सभी हैं केरला में। मतलब और भी चीज़ें हैं, लेकिन हमें बुक के अकॉर्डिंग पढ़ना है। नागरकोइल दे रखा है इसमें, नागरकोइल है तमिलनाडु में। ठीक है, तो ये चीज़ें प्लीज़ याद रखना। चलो देन है चैप्टर नाइन में उतना कुछ है नहीं, इसमें लॉ दे रखा है ऑन चाइल्ड मैरिज की अठारह साल से कम लड़कियों की शादी नहीं हो सकती और इक्कीस साल से कम लड़कों की शादी नहीं हो सकती है। ठीक है, मतलब ये मिनिमम एज है। चलो नेक्स्ट है चैप्टर टेन, हुतुतु। हुतुतु तो हुतुतु को कई नाम से जाना जाता है, छेड़ू गुद्दू, हुतुतु, छू किटकिट, हा दूदू या कबड्डी। तो ये नाम प्लीज़ याद रखना यार, आ सकता है। तो इसमें क्या है, सेवन प्लेयर्स होते हैं। ठीक है, सेवन प्लेयर्स होते हैं, सात प्लेयर यहाँ पे, सात प्लेयर यहाँ पे, और जो प्लेयर इस इस तरफ जाएगा उसको अपनी सांस रोकनी होती है, उसको कहते हैं रेडर, और जो बाकी डिफेंस करते हैं वो होते हैं डिफेंडर। चलो खो खो क्या है, खो खो में सबने खेले ही है, अल्टरनेटली सब हम बैठते हैं, एक जना भागता रहता है और वो उसको पुश करता है, फिर उसको भागना पड़ता है। ठीक है, चलो देन है इसमें कर्णम मलेश्वरी जी के बारे में। तो कर्णम मलेश्वरी जी कौन थी? ये थी एक वेट लिफ्टर। ठीक है, ये बिलोंग करती हैं आंध्र प्रदेश को। इनके फादर पुलिस कांस्टेबल थे और ये बारह साल की उम्र से ही वेट लिफ्टिंग कर रही हैं। ये 130 किलोग्राम तक उठा सकती थी और इन्होंने टोटल 29 मेडल्स जीते हैं पूरे इंटरनेशनल इवेंट्स में। क्लियर है? और इनकी जो चार बहनें हैं वो भी सभी वेट लिफ्टिंग करती हैं। चलो देन है ज्वाला, लीला एंड हीरा जी के बारे में। तो ये मुंबई में रहती हैं और सभी कबड्डी के टीम में थी। ओके, और आज और ये कबड्डी सिखाती भी थी दूसरों को। इन्होंने कबड्डी क्लब का भी गठन किया था जो कि आज भी एक्टिव है। क्लियर है? तो अगर ये पूछे कि ज्वाला, लीला और हीरा जी कौन थी, तो वो थी कबड्डी प्लेयर्स। और कबड्डी क्लब किसके द्वारा चलाया गया या स्टार्ट किया गया, तो वो ज्वाला, लीला, हीरा जी के द्वारा। चलो देन है द वैली ऑफ फ्लावर. तो वैली ऑफ फ्लावर है उत्तराखंड में। ठीक है, यहाँ पे डिफरेंट टाइप्स ऑफ फ्लावर्स पाए जाते हैं। ये एक इंडियन नेशनल पार्क है, या ये कहाँ पे? नॉर्थ चमोली में, पिथौरागढ़ उत्तराखंड में है। ठीक है, यहाँ पे क्या होते हैं, एंडेमिक एल्पाइन फ्लावर्स, मतलब एंडेमिक होते हैं जो पर्टिकुलर उसी एरिया में मिलते हैं, उनको कहते हैं एंडेमिक। तो यहाँ पे वही फ्लावर मिलते हैं जो पर्टिकुलर इसी रीजन में होते हैं। और यहाँ पे बहुत तरह के फ्लोरा है। फ्लोरा मतलब होते हैं प्लांट्स, तो वैरायटीज ऑफ प्लांट और फ्लावर्स होते हैं यहाँ पे। चलो देन है ये डिज़ाइन। तो ये डिज़ाइन किसके बारे में, मतलब डिज़ाइन को क्या कहते हैं, मधुबनी आर्ट कहते हैं या मधुबनी पेंटिंग कहते हैं, और इसको मिथिला पेंटिंग भी कहते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ देखना, ये इसका ओरिजिन है मधुबनी बिहार में, ठीक है। ये कब बनाई जाती है? फेस्टिवल्स के दौरान, और जब भी कोई हैप्पी ओकेजन होता है तो घरों में और कोर्टयार्ड में पेंट किया जाता है। इसमें होता क्या है, चावल का पेस्ट होता है और नेचुरल कलर्स होते हैं जो कि निकाले जाते हैं, एक्सट्रैक्ट किए जाते हैं टर्मरिक हल्दी से, इंडिगो जिसको नील कहते हैं, और फ्लावर्स या ट्रीज से, ठीक है। इन पेंटिंग्स में क्या होते हैं, ट्रीज, एनिमल्स, फ्लावर्स, बर्ड्स। तो ये सभी पॉइंट्स याद रखना, कहीं से क्वेश्चन घुमा फिरा के पूछ ले तो बता देना। ये सिंपल सी चीज़ें देख लो। गुडल हिबिस्कस कहते हैं इसे, चाइना रोज, ये है रोज गुलाब, ये है सनफ्लावर सूरजमुखी, देन है मारीगोल्ड गेंदा, गेंदे का फूल, ये है चंपा प्लूमेरिया एल्बा, ये है जैस्मीन चमेली कहते हैं इसे, ऑसिमम तुलसी को कहते हैं, ठीक है। रात की रानी को कहते हैं नाइट ब्लूमिंग जैस्मीन, क्राइसेंथीमम को कहते हैं गुलदावरी या गुलदाउदी। ये चीज़ें याद रख लो कि कौन से फूल कहाँ पे होते हैं। तो गुलमोहर और कदम के क्या होते हैं, पेड़ होते हैं। बुश क्या होती हैं, झाड़ी किसकी हो सकती है, लेवेंडर एंड हिबिस्कस की। क्रीपर्स प्लांट कौन से होते हैं जो ज़मीन में रहते हैं, ठीक है। उनकी स्टेम इतनी मजबूत नहीं होती कि ऊपर चल पाएँ, तो ज़मीन में ही चलते रहते हैं, ठीक है, वो होते हैं क्रीपर। तो चंपा और कोरल वाइन क्या है, क्रीपर्स हैं। वाटर प्लांट का एग्जाम्पल्स क्या है, वाटर लिली एंड लोटस, ठीक है। नाइट में ही कौन से ब्लूम करते हैं, तो वो है moon flower and queen of night. बाकी क्या है, bloom in day and close at night. तो सनफ्लावर और पॉपी क्या है, दिन में तो ब्लूम करते हैं, रात में ब्लूम नहीं करते हैं। जस्ट ए मिनट, मैं पानी पी लूँ। चलो कुछ फैक्ट्स हैं। उत्तर प्रदेश में कचनार के फूलों की सब्जी बनती है, केरला में बनाना के फूलों की सब्जी बनती है। ये फैक्ट्स याद रखना है यार, क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है। महाराष्ट्र में सहजन के फ्लावर्स की सब्जी बनती है, ठीक है। सहजन के फ्लावर छोटे-छोटे होते हैं बिल्कुल। चलो मैरी गोल्ड एंड जीनिया या जीनिया, इस तरह से भी हो सकती है स्पेलिंग इसकी, ये यूज होते हैं कलर मेकिंग के लिए, ठीक है। मैरी गोल्ड या गेंदा तो सबने देखा ही है, जीनिया देख लो, जीनिया ये फ्लावर होता है, देख सकते हो आप कितना ब्राइट है, तो इसका यूज होता है कलर मेकिंग के लिए।
चलो एक और फैक्ट, उत्तर प्रदेश में जो कन्नौज डिस्ट्रिक्ट है वो फेमस है अपने इत्र के लिए, रोज वाटर के लिए एंड केवड़ा वाटर के लिए, ठीक है। तो ये याद रखना कि उत्तर प्रदेश में कौन सा डिस्ट्रिक्ट फेमस है इत्र, rose water and Kewda water के लिए, तो वो है कन्नौज। चलो देन एक स्टोरी है चेतन दास की। चेतन दास रहता था पहले डेरा गाजी खान में, जो कि पाकिस्तान में है। ये आज़ादी के टाइम की स्टोरी है एक्चुअली। तो ये दिल्ली आ जाते हैं। दिल्ली में कहाँ रुकते हैं? सोना विलेज में रुकते हैं, जो कि है गुरुग्राम के पास या गुड़गांव जिसे कहते थे, और ये है हरियाणा में। इसमें एक और फैक्ट है कि नीम और कीकर जिसको एकेसिया कहते हैं उसका यूज होता है एज ए पेस्ट, ताकि जो दीमक है वो ना लगे, ठीक है। चलो एक और फैक्ट है, पलवल कहाँ पे? पलवल है हरियाणा डिस्ट्रिक्ट में। पुराने घर मिट्टी के बनते थे, नए घर किसके बनते हैं? Iron, baked brick, marble, cement and new technologies use होती हैं। ऑक्यूपेशन कौन से हो सकते हैं? बिल्डिंग, हाउस, हाउस या कोई बिल्डिंग बनाने में। तो मैसन, मैसन होता है जो ईंट उठाता है, काम करता है। प्लम्बर्स, इलेक्ट्रीशियन, लेबर्स। चलो चैप्टर थर्टीन, ए रिवर टेल, इसमें भी खास कुछ है नहीं। तो जब कल, जब रिवर का कोई नदी का उत्थान होता है, स्टार्ट होता है, कोई नदी स्टार्ट होती है तो उसका कलर कैसा होता है? तो बिल्कुल बिल्कुल वाइट होता है या कलरलेस कह सकते हो आप कई जगह, क्योंकि वो बिल्कुल क्लीनेस्ट वाटर होता है, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे कोई भी पॉल्यूशन नहीं होता जब नदी स्टार्ट होती है। पॉल्यूट कौन करता है? हम ही करते हैं, वेस्ट फेंक देते हैं, अपने जानवरों को नहलाते हैं, इंडस्ट्रीज वेस्ट भी होता है, सीवेज वेस्ट भी होता है, प्लास्टिक्स के ज़रिए हम अपनी नदियों को बहुत गंदा कर चुके हैं ऑलरेडी। चलो नेक्स्ट है, ये इंपॉर्टेंट है। <clears throat> इंपॉर्टेंट का मतलब कुछ इसमें टर्म्स है। तो ये बसवा की स्टोरी है। बसवा रहता है बेलवानिका विलेज में, कहाँ पे? कर्नाटका में। ये याद रखना यार, बेलवानिका विलेज। तो जुलाई में इसके पापा लगाते हैं अनियन की क्रॉप, तो ये भी ध्यान रखना, अनियन की खेती कब होती है कर्नाटका डिस्ट्रिक्ट में? जुलाई में। ये लोग यूज करते हैं खूंटी, जिसको हम लोग कहते हैं प्लो, कस्सी, आयरन टूल। ये देख सकते हो आप यहाँ पे, ये है खूंटी। तो खूंटी का यूज होता है मिट्टी खोदने के लिए और उसको लूज करने के लिए, ठीक है। एक और टूल है जिसको बैल खींचते हैं, उसको कहते हैं कुरिंजे या करिंज। ये क्या है? बीज बोने का एक टूल है। यहाँ पे बीज डाल देते हैं यार, बीज चले जाते हैं यहाँ पे और ये आगे चलता रहता है और मिट्टी में बीज दबते रहते हैं, ठीक है। इसको कहते हैं कुरिंज। तो ये पूछे कि कुरिंज क्या होता है, तो ये बीज बोने का एक टूल है। चलो देन है ये इल्लेगे, I double L I G E है ये, ठीक है। इससे कट करते हैं हम जो प्याज की सूखी पत्तियाँ होती हैं उसको कट करते हैं, ठीक है। मतलब कटिंग के लिए यूज होता है, देख सकते हो आप। इससे कई जगह सब्जियाँ भी काटी जाती हैं। इसको कहते हैं इल्लिगे, I double L I G E, ठीक है। तो ये सभी आए तो प्लीज़ रिप्लाई कर देना। चलो फ्रॉम मार्केट टू होम, ये बहुत छोटा ही है, इसमें कुछ बताने वाला है नहीं। गनी बैग, सैक और बर्लेप क्या होते हैं? जूट की बोरियों को कहते हैं। भिंडी को कहते हैं ओकरा, ब्रिंजल को कहते हैं एग प्लांट भी कहते हैं। गार्ड होती है लौकी। चलो ये थोड़ा इम्पोर्टेंट है, इसको ध्यान से देखना। तो इसमें डिफरेंट नेस्ट के बारे में बताया गया है, घोंसलों के बारे में बताया गया है। तो जो डव होती है, डव पक्षी होता है, वो अपना नेस्ट कहाँ पे बनाता है? वो बनाता है कैक्टस के बीच में और मेहंदी के जो बुश होती हैं, बाड़ होती हैं, उसके बीच में। ये है इंडियन रॉबिन। इसके घोंसलों में क्या हो सकती है? ग्रास हो सकती है, सॉफ्ट टहनियाँ हो सकती हैं, रूट्स हो सकती हैं, ऊल हो सकती है, हेयर हो सकती है और कॉटन वूल हो सकती है। चलो नेक्स्ट है क्रो, कौवा। तो कौवा क्या है? बहुत ऊंचे पे बनाता है अपना घोंसला, ठीक है। और ये सभी तरह कुछ भी यूज कर लेता है अपने घोंसले बनाने के लिए, घास, रूट, तार, जो भी इसको मिल जाए। कोयल बहुत चालाक है, कोयल अपना घोंसला नहीं बनाती है, वो इसी के घोंसले में अंडे दे देती है और कौवा बेचारा इसके अंडे को अपने अंडे समझ के पाल लेता है। सिंपल। पिजन, पिजन कहीं पे भी उसको जगह मिल जाए वो वहीं घोंसला बना देता है। देन है ये बाबेट। बाबेट को कहते हैं कॉपर स्मिथ बर्ड। तो जो टर्म मैं बता रहा हूँ यहाँ पे वो प्लीज़ याद करते जाना, ये इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं। ये समर में कैसी आवाज़ करता है? टोक टोक टोक। ऐसे क्यों करता है? क्योंकि ये पेड़ के तने में अपना घोंसला बनाता है, ठीक है, ट्री ट्रंक में अपना घोंसला बनाता है। कौन है ये? ये है बाबेट, कॉपर स्मिथ बर्ड। चलो देन है टेलर बर्ड। टेलर बर्ड बहुत ही अच्छी आ, सिलाई कर्मचारी है या बहुत अच्छा फैशन डिजाइनर कह सकते हो। ये दो पत्तों को आपस में जोड़ के ना उसको आपस में सिल के बहुत ही ज़्यादा अच्छा घोंसला बनाती है, ठीक है। ये है टेलर बर्ड। देन है ये सन बर्ड। सन बर्ड क्या है? इसके जो घोंसले हैं वो पेड़ों से उल्टे लटकते हैं, ठीक है। आपने शायद देखा भी हो कहीं पे, इसके घोंसले ऐसे होते हैं, मतलब टहनियों से लटकते रहते हैं, ठीक है। इसके घोंसलों में क्या है? हेयर्स हो सकते हैं, ग्रास हो सकती है, थिन ट्विग्स हो सकती हैं, सूखी पत्तियां हो सकती हैं, कॉटन वूल हो सकती है, ट्री बार्क भी हो सकती है, मतलब पेड़ की छाल हो सकती है, कपड़े के टुकड़े भी हो सकते हैं और स्पाइडर के कॉब वेब्स भी हो सकते हैं, ठीक है। ये है सनबर्ड। सिंपल, अगर ये पूछे कि किसके घोंसले इन्वर्ट होते हैं या टहनियों पे लटकते रहते हैं तो वो है सनबर्ड। टेलर बर्ड, ये पूछे कि दो पत्तियों को मिला के कौन घोंसला बनाता है तो वो है टेलर बर्ड, ठीक है। तो जो भी इसमें है ना वो बिल्कुल टू द पॉइंट है, इनको अच्छे से याद करना। चलो देन है ये वीवर बर्ड। वीवर बर्ड क्या है, इसमें मेल घोंसला बनाता है और फीमेल चूज करती है कि किसका घोंसला सबसे अच्छा है या प्यारा है और उसी में अंडे देती है, ठीक है। तो ये है वीवर बर्ड, ये घास से अपना घोंसला बनाते हैं मोस्टली, ठीक है। तो मेल का जिसका भी अच्छा घोंसला होता है फीमेल वहीं पे जाके अपने अंडे देती है। चलो इससे तो शायद ही क्वेश्चन आए, फिर भी देख लो एक बार। जो मांसाहारी पक्षी होते हैं उनकी चोंच या बीक इस तरह की होती है क्योंकि ये मांस को आ, क्या कहते हैं, नोच सके, है ना, उसको अलग अलग कर सकें। ये है किंगफिशर। किंगफिशर की चोंच आप देख सकते हो लकड़ी में छेद करने के लिए। कौवा टाइप ऑफ कार्निवोरस है, नॉन वेज भी खा सकता है, वेज भी खा सकता है, मतलब दाने भी खा सकता है, तो इसकी चोंच मिक्स टाइप है। मोर दोनों चीज़ खाता है, एनिमल भी मतलब फ्लैश भी खा सकता है और ग्रेन भी खा सकता है। ये बगला, बगला की चोंच लंबी होती है कि ताकि ये मछलियाँ होल्ड कर सके और पानी में आसानी से देख के उसमें शिकार कर सके। ये है फ्लेमिंगो। फ्लेमिंगो की चोंच ऐसी होती है ताकि वो मछली आराम से उठा सके, ठीक है। अगर छोटी चोंच होगी, छोटी बीक हो गई तो मछली उठाना आसान नहीं होगा। चलो कुछ होते हैं ये इनके फीट्स, तो ये वाले हेल्प करते हैं स्विम करने के लिए, ये ब्रांचेस होल्ड करने के लिए हेल्प करते हैं। ऐसे जो होते हैं ये हेल्प करते हैं प्रे को पकड़ने के लिए। ये इनके पैर लंबे होते हैं ताकि पानी में आसानी से चल सकें। और ये जो मेरे पीछे दिख रहा है ये है ताकि कोई भी बर्ड आसानी से ब्रांचेस पे चढ़ सके, ठीक है। ये है क्लाइंब द ट्री, ठीक है, क्लियर है। चलो देन है नंदिता इन मुंबई। तो, तो ये सभी को पता होगा शायद। मामा मैटरनल अंकल को कहते हैं, मामी मामा की वाइफ होती हैं। फ्लैट क्या होते हैं, हाउस या होम होते हैं, यूजली इन लार्ज बिल्डिंग, है ना। जो बड़ी बिल्डिंगें होती हैं बड़े शहरों में, उनमें अलग अलग कमरे होते हैं, फ्लैट्स होते हैं, ठीक है।
तो मुंबई क्या है, महाराष्ट्र स्टेट में है। और चौपाटी क्या है, मुंबई में एक बीच है, ठीक है। चलो, too much water too little water, तो इसमें स्टोरी है नाला मादा की, ये है आंध्र प्रदेश में। अप्पा को कहते हैं फादर यहाँ पे। बाजार गांव है महाराष्ट्र में, ठीक है। वाटर पार्क क्या होते हैं, यहाँ पे फन राइड्स होती हैं ताकि आप पानी में खेल सको और स्विम कर सको। क्यूफे परेड भी क्या है, मुंबई में है। तो ये जो जगह के नाम है ना, इनको प्लीज़ याद रखना आप लोग कि कौन सी जगह कहाँ पे है। चलो, कंटेमिनेटेड वाटर से बहुत तरह की बीमारियाँ हो सकती हैं, जैसे कि डायरिया, टाइफाइड, कॉलरा, ठीक है। अगर डायरिया किसी को हो जाता है तो चीनी और सॉल्ट का मिक्सचर दिया दिया जाता है। ये काम करता है इलेक्ट्रोलाइट की तरह, या ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन भी दे सकते हैं जिसे कहते हैं ओ आर एस। और अगर डायरिया और वोमिटिंग बहुत ज़्यादा है तो डॉक्टर की इमीडिएट हेल्प लेनी चाहिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा अगर डायरिया होता है तो इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस हो जाता है और मौत हो सकती है। चलो, देन एक और जगह है हॉलगुंडी। हॉलगुंडी कहाँ पे, कर्नाटका में है, ठीक है। यहाँ पे पानी की बहुत ज़्यादा कमी थी, ड्रिंकिंग के लिए भी, फार्मिंग के लिए भी और एनिमल्स के लिए भी। तो यहाँ पे लोगों को घर छोड़ने पड़े। लेकिन यहाँ पे क्या था, चिल्ड्रंस पंचायत थी जिसको कहते हैं भीमा संघ। तो ये टर्म याद रखना कि होलगुंडी में जो चिल्ड्रंस पंचायत है उसका नाम क्या है, इनको कहते हैं भीमा संघ, ठीक है। तो भीमा संघ ने बहुत उपाय किए, बहुत मेथड्स किए और वहाँ पे पानी फिर से रहने लगा। चलो, अब्दुल इन ए गार्डन, इसमें से हमें बताना है कि रूट कौन सी है। तो कैरेट रूट है और ये रूट है, ये रूट है और बीट रूट रूट है, ठीक है। तो carrot, radish, beet root and turnip, बाकी सभी क्या हैं, फ्रूट्स हैं। चलो, क्रीपर्स, क्रीपर्स क्या होते हैं? क्रीपर्स वो प्लांट होते हैं जिनकी स्टेम जो है ना बहुत कमज़ोर होती है और वो खड़े नहीं हो सकते, इसलिए वो ज़मीन में क्रीप करने लगते हैं, रेंगने लगते हैं। इसके एग्जाम्पल्स हैं पंपकिन, वाटरमेलन या मेलन या बहुत तरह के पेड़ जो कि अपने आप से खड़े नहीं हो सकते हैं, उन्हें कहते हैं क्रीपर। देन इसी में एक टर्म आती है क्लाइंबर। क्लाइंबर क्या होते हैं, जैसे मनी प्लांट होता है और अंगूर की बेल होती है ना, अगर आप उन्हें एक छड़ी प्रोवाइड कर दोगे, एक सपोर्ट प्रोवाइड कर दोगे, तो वो उसकी मदद से आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है। ये होते हैं क्लाइंबर, मतलब जो सपोर्ट की मदद से चढ़ जाएं।
चलो, तो ये भी लॉ है, अगर आपको किसी पेड़ की टहनी भी काटनी है, ब्रांचेस भी काटनी है, तो आपको गवर्नमेंट ऑफिस से परमिशन लेनी होगी। इसमें एक टर्म है वर्ल्ड एनवायरमेंटल डे या वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 5 जून को, ठीक है। चलो, इसमें एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है, डेजर्ट ओक के बारे में बताया है, जो कि ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। 10 से 16 मीटर हो सकती है इसकी हाइट, और 10 से 50 फीट या इसकी जड़ें जो हैं, रूट्स हैं, तब तक बढ़ती रहती हैं ज़मीन की ओर, तब तक जब तक इसे पानी ना मिल जाए, ठीक है। इसकी जड़ें बहुत गहरी होती हैं और वहाँ के लोगों को पता है कि इसकी जड़ें गहरी होती हैं और ये जो पानी है उसको स्टोर कर लेता है ट्रंक में या तने में, तो लोग इस तने में आराम से पाइप डाल के पानी को पी सकते हैं, ठीक है। डेजर्ट ओक का एग्जाम्पल प्लीज़ याद रखना आप लोग। चलो, ईटिंग टुगेदर, तो इसमें बिहू के बारे में बताया गया है। बिहू एक फेस्टिवल है जो कि असम में मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? जब चावल की नई क्रॉप आती है, मतलब उसे काटा जाता है, ठीक है। तो बैम्बू एंड ग्रास का एक घर होता है जिसको कहते हैं भेला घर। ये टर्म्स प्लीज़ याद रखना यार, ठीक है, इन्हीं से क्वेश्चंस आते हैं। किससे बनता है? बांस से और घास से। माघ बिहू, माघ बिहू क्या है? 14 और 15 जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है, जिसमें जो फर्स्ट डे है एंड सेकंड माघ का दिन है, ठीक है। और ये ऐसे में इस कैलेंडर में क्या है, टेंथ दसवां महीना है। फर्स्ट डे को क्या कहते हैं? उरुका कहते हैं, ठीक है। माघ बिहू स्टार्ट होता है 14-15 को, दसवां महीने, दसवें महीने मनाया जाता है। जो पहला दिन होता है ये उसको कहते हैं उरुका, और इस दिन बनता है बोरा। बोरा एक्चुअली क्या है? कॉमन वैरायटी है असम की स्टिकी राइस की, ठीक है। अगर ये पूछे कि बोरा क्या है, तो बोरा एक चावल की वैरायटी है। चलो, भोगली का मतलब क्या है? फीस्टिंग, मतलब पार्टी करना एसएमईज में। एसएमईज लैंग्वेज में भोगाली का मतलब है फीस्टिंग। क्लियर है? ये सभी पॉइंट्स प्लीज़ याद रखना है। भेलाघर क्या होता है, माघ बिहू क्या होता है, उरुका क्या होता है। माघ बिहू का एक के पहले दिन को ही उरुका कहते हैं। चलो, पीठा क्या है? पीठा है एक स्पेशल राइस प्रिपरेशन जिसको बिहू के दिन मनाया जाता है।
देन एक चेवा राइस भी क्या है? चेवा राइस एक डिश होती है, एक बड़े पतीले में पानी गर्म किया जाता है, ठीक है, उसमें कढ़ाई रखी जाती है, कढ़ाई में चावल रखे जाते हैं और चावल पक जाता है, उसको कहते हैं चेवा राइस, ठीक है। और इस बड़े पतीले को या बिग वेसल को क्या कहते हैं? बिग टाव कहते हैं। क्लियर है? चलो देन है इसमें एक और टर्म की जो वीमेन होती हैं, जो औरतें होती हैं, वहाँ पे ड्रेस कौन सी पहनती हैं? पैट एंड मूगा मेखाला चादोर, ठीक है। ये टर्म याद रखना, पैट या पट जैसे भी प्रोनाउंस करना है प्लीज़ याद रख लेना, मूगा मेखाला चादोर, ठीक है। ये है महिलाओं की ड्रेस यहाँ पे। चलो इसमें एक और टर्म आती है कि मेजी किसको कहते हैं? तो मेजी होता है उटका हीप जो कि जलाया जाता है बिहू के नेक्स्ट डे को, ठीक है, और भेला घर को भी आग लगा देते हैं। तो ये है मेजी, आप देख सकते हो ये। तो ये टर्म्स प्लीज़ याद रखना। चलो इसी में है मिड डे मील। तो मिड डे मील क्या है? गवर्नमेंट स्कूल्स में मेल न्यूट्रिशन को टैकल करने के लिए जो खाना दिया जाता है दोपहर में, आफ्टरनून में, इसको कहते हैं मिड डे मील। तो इस चैप्टर में तो काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट थे। चलो फूड एंड फन, तो इसमें है गुरुद्वारा जी के बारे में। तो गुरुद्वारा क्या होता है? सिख कम्युनिटी की होली प्लेस होती है और सभी लोग इसमें विजिट कर सकते हैं। बहुत अच्छा लगता है मुझे खुद भी, क्योंकि खाना प्रोवाइड करते हैं, ये लंगर प्रोवाइड करते हैं जहाँ पे कोई भी जाके खा सकता है खाना, है ना। तो इसमें कुछ टर्म्स हैं। कड़ा प्रसाद, कड़ा प्रसाद क्या एक तरह का हलवा होता है जो कि बनता है रोस्टेड फ्लावर से घी में, ठीक है, मतलब आटे को भूना जाता है घी के अंदर बड़ी सी कढ़ाई में, इसलिए इसको कहते हैं कड़ा प्रसाद। तंदूर क्या होता है? तंदूर एक तरह की भट्टी होती है जिसमें रोटी या चपाती पकाई जाती हैं। अरदास क्या होती है? एक तरह की पूजा होती है सिख में, उसके बाद फिर कड़ा प्रसाद दिया जाता है। लंगर क्या है? The cooking and eating together in gurdwara is called as langar, कि जहाँ पे खाना पकता है और जहाँ पे सभी लोग इकट्ठे बैठ के खाते हैं उसको कहते हैं लंगर। तो ये बेसिक सी टर्म थी, आई थिंक ये सब तो सभी को पता ही है। चलो देन है पोचमपल्ली। तो इसमें एक विलेज है मुख्तार विलेज, पोचमपल्ली टाउन में, तेलंगाना में, ठीक है। ये तीनों टर्म याद रखना। Mukhtarpur village is in Pochampally town या मंडल, जो कि है तेलंगाना में, पहले ये हैदराबाद में था। तो यहाँ पे मोस्टली फैमिलीज क्या हैं? वीवर्स हैं, मतलब बुनकर हैं, ठीक है। और पोचमपल्ली क्या है? एक तरह का स्पेशल क्लॉथ है जो कि ये सिलते हैं। कैसे प्रोसेस होती है?
ये थ्रेड लाते हैं, ठीक है, उन थ्रेड को पानी में उबालते हैं उसको, ताकि उसमें से जो डर्ट है और वो दाग है वो चले जाएं। Then इन थ्रेड्स को डाई किया जाता है ब्राइट कलर्स में। एक्चुअली जो पोचमपल्ली है उसमें ब्राइट कलर्स का बहुत ज़्यादा यूज होता है। और इन धागों को सुखाया जाता है और फिर इनको सिला जाता है। यहाँ पे देख सकते हो आप, है ना, धागे लाए जाते हैं, उनको उबाला जाता है, उनमें डाई किया जाता है, सुखाया जाता है, फिर लूम्स में इनको सिला जाता है। ये हैं पोचमपल्ली की साड़ियाँ जो कि बहुत फेमस हैं वर्ल्ड में भी। तो लूम में क्या होती हैं, बहुत सारी नीडल्स होती हैं। साइज और नंबर डिपेंड करता है डिज़ाइन के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो ये सब तो हमने कर लिया है। एक ट्रेडिशनल क्राफ्ट है जो कि वर्ल्ड फेमस है। अदर क्राफ्ट कौन से, कुल्लू सॉल्स जो कुल्लू में होती है, मधुबनी पेंटिंग हमने पहले पढ़ लिया है, असम सिल्क बहुत फेमस है, कश्मीरी एम्ब्रॉयडरी भी बहुत फेमस है। चलो chapter 24 home and abroad. तो इसमें यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के बारे में बताया गया है, यूएई जिसकी राजधानी है अबू धाबी, ठीक है। तो इसमें क्या है, चितप्पम, चिप, चितप्पन कौन होता है, पापा का छोटा भाई, ठीक है, मतलब चाचा। मलयालम में चितप्पन को कहते हैं चाचा, चाचा को कहते हैं चितप्पन। कुंजम्मा कौन होती है, चाचा की वाइफ, ठीक है। सैंड ड्यून्स क्या होते हैं, माउंटेन्स होते हैं सैंड्स के। तो डेजर्ट्स में सभी को पता पानी, बारिश नहीं होती तो पानी नहीं होता, और ना ही कोई लेक है ना ही कोई पॉन्ड है। अबू धाबी फेमस है अपने डेट्स के लिए या खजूर के लिए। तो ये होती हैं सैंड ड्यून्स, ठीक है, मिट्टी के पहाड़, ओके। चलो करेंसी क्या है अबू धाबी की, दिराम है, याद रखना यार ये सभी टर्म्स। लैंग्वेज क्या है, अरेबिक। बाकी डिफरेंट करं-, कंट्रीज की करेंसी देख लेते हैं। इंग्लैंड की पाउंड है, चाइना का येन है, इंडिया का सभी को पता ही होना चाहिए इंडियन रुपीज, यूएस का यूएस डॉलर, ओमान का है ओमानी रियाल। ये मैं इसलिए पढ़ा रहा हूँ क्योंकि ये बुक में है। चलो स्पाइसी रिडल चैप्टर 26, तो ये सभी को पता है। रेड चिलीज लाल मिर्च, क्यूमिन जीरा, ब्लैक पेपर काली मिर्च, टर्मरिक कहते हैं हल्दी को, सौंफ फेनल या एनीसीड भी कहते हैं इसे, क्लोव लौंग को कहते हैं, जो कि आप पिक्चर्स में देख सकते हो।
चलो लास्ट चैप्टर है डिफेंस ऑफिसर वहीदा जी के बारे में। तो ये क्या है, लेफ्टिनेंट कमांडर वहीदा प्रिज्म हैं। ये एक डॉक्टर हैं इंडियन नेवी में, ठीक है। इन्होंने ये पहली लेडी हैं जिन्होंने नेवल शिप पे काम किया और एक परेड को लीड किया। ओके, तो अगर ये पूछे कि पहली महिला कौन है जिन्होंने एक परेड को लीड किया, आगे रही, वो है वहीदा प्रिज्म, ठीक है, लेफ्टिनेंट कमांडर वहीदा प्रिज्म। ये कहाँ से बिलोंग करती हैं? ये बिलोंग करती हैं थन्ना मंडी, रजौरी डिस्ट्रिक्ट में है, जम्मू कश्मीर में। और ये एक डॉक्टर भी हैं। इन्होंने अपनी डॉक्टर की पढ़ाई कहाँ से की थी? जम्मू मेडिकल कॉलेज से की थी, ठीक है। तो याद रखना ये। तो जो लीड करता है उसके पीछे होती हैं फोर प्लाटून्स होती हैं, ठीक है। और इनको अपने पूरे परेड में थर्टी सिक्स कमांड देनी थी। क्लियर है? चलो ये है last chapter, Chuskit goes to school. तो चुस्किट एक दस साल की लड़की है जो कि पहली बार स्कूल जा रही है। इतनी लेट इसलिए जा रही है क्योंकि ये डिफरेंटली एबल्ड थी, ठीक है। तो इसमें स्किटपो पुल विलेज, ये कहाँ है? लद्दाख में है। नाम याद रखना, नाम ही इम्पोर्टेंट है। यहाँ पे होते हैं पॉपुलर ट्रीज, जिनको कहते हैं कॉटन वुड, ठीक है। मदर को क्या कहते हैं ये यहाँ पे? आमाले, फादर को आबाले और ग्रैंड फादर को मेमेले या मेमले, ठीक है। जैसे भी आपको याद रखना है, आप प्लीज़ याद रखना इनको, क्योंकि ये टर्म्स हैं, टर्म्स ही क्वेश्चंस में आएंगी, तो इन टर्म्स को अच्छे से याद रखना। स्कितपो विलेज है लद्दाख में, पॉपुलर ट्रीज, कॉटन वुड, आमाले मदर, आबाले फादर, मेमेले ग्रैंड फादर को कहते हैं, ठीक है। तो आई होप वीडियो अच्छा लगा हो। अगर ये आपने देख ली तो फोर्थ क्लास की पूरी ईवीएस हो जाएगी। कल मैंने थर्ड क्लास की करवाई दी है, कल हम करेंगे फिफ्थ क्लास की ईवीएस, ठीक है। तो ये तीनों वीडियो अच्छे से देख लेना, अभी तो दो ही हैं, कल एक और आ जाएगा फिफ्थ का। तो जिसने लाइव नहीं ज्वाइन कर पाए हो वो नो प्रॉब्लम, ये फोर्थ क्लास की प्लेलिस्ट में होगी तो आप देख सकते हो जाके। अगर वीडियो अच्छा लगा अप्लाई कर सकते हो यार। तो चलो आई होप सेशन अच्छा था, बहुत इंपॉर्टेंट भी था यार। हमने पूरी फोर्थ क्लास की ईवीएस को कवर कर लिया है। चलो मिलते हैं कल फिफ्थ क्लास की ईवीएस के साथ। तो till then bye bye, take care और पढ़ते रहिए।